हेलो स्टूडेंट्स, तो बच्चों हमारा चैप्टर 15 कंप्लीट हो गया था। आज हम चैप्टर 16 रीड करेंगे, अवर प्राइड यानी हमारी शान। डॉक्टर विक्रम साराभाई, इसमें देखो हमारी शान बढ़ाने के लिए किन किन ने अपना योगदान दिया था, यानी किन किन ने अपनी प्रतिभा दिखाई थी, उसके बारे में बताया गया है। अवर प्राइड हमारा गौरव है, ये हमारी शान है। डॉक्टर विक्रम साराभाई देखिए कौन थे, क्या थे, इनके बारे में हम जानते हैं, इन्होंने क्या किया भारत के लिए, ये सब इसमें डिस्कशन किया गया है। Doctor Vikram Sarabhai was the symbol of devotion and dedication. Devotion यानी भक्ति और डेडिकेशन क्या होता है, समर्पण। डॉक्टर विक्रम साराभाई भक्ति और समर्पण के प्रतीक थे। He had special interest in science and mathematics right since his childhood. इनकी विशेष रुचि साइंस और मैथमेटिक्स में थी। बचपन से ही इनकी रुचि है वो साइंस और मैथ में थी। He found out the solution of many complicated problem associated with the universe and solar system. इन्होंने यूनि ब्रह्मांड और सोलर प्रणाली की बहुत ही मुश्किल प्रॉब्लम, जो कॉम्प्लिकेटेड यानी समस्या, मुश्किल प्रॉब्लम समस्या आदि का सॉल्यूशन यानी समाधान किया था। He gave the country a new direction in the field of energy. इन्होंने देश को ऊर्जा के क्षेत्र में एक नई दिशा दी। And made universal force for its peaceful use. इन्होंने शांतिपूर्ण से, शांतिपूर्ण से सार्वभौमिक, शांतिपूर्ण प्रभाव से सार्वभौमिक प्रभाव दिए थे, यानी शांतिपूर्ण उपयोग से सार्वभौमिक प्रभाव छोड़े थे। He organise the Indian Space Research Organisation. इन्होंने I S R O, जिसका शॉर्ट फॉर्म क्या है I S R O, इन्होंने इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन का आयोजन किया था। India has launched many space satellites of Indian make into the space. इन्होंने भारत में भारतीयों के अंतरिक्ष पर विभिन्न सैटेलाइट उपग्रहों का लॉन्च किया था। लॉन्च यानी लॉन्च्ड यानी प्रक्षेपित किया था। He was not only a scientist of top rank, यह केवल टॉप रैंक यानी उच्च शीर्ष यानी ये टॉप रैंक वाले वैज्ञानिक ही नहीं थे, but he also showed keen interest in art, education and social work. बल्कि इन्होंने आर्ट में, एजुकेशन यानी शिक्षा में और समाज के कार्यों में भी अपनी गहरी रुचि दिखाई थी। तो बच्चों आपको विक्रम साराभाई के बारे में पता चल गया कि ये कौन थे, इन्होंने भारत के लिए क्या किया था। तो आपको ये रीड करना है। कल हम नेक्स्ट पेज रीड करेंगे। बाय।